अलो वाइज वाइज हो आपके लिए के आई हूं मल्टिप्लिकेशन बाइज यह कहने ऐसे की आपने अपने प्रिवेस वीडियो में किया था मुल्टिकेशन बाय इलेवन के साथ करेंगे उसमें भी मैंने जैसे आपको बताया था कि आपको कोई भी 20 तक टेबल लर्ण करने की जरूरत नहीं है सेम इसमें भी वही टर्म आपकी है कि इसमें भी 10 तक जिसको टेबल आते हैं वह आगे वन लाइन मुल्टिप्लिकेशन बड़े इजी वे के साथ कर सकता है लेट्स स्टार्ट मैं तॉपिक हैं तो आज के टोपिक में करेंगे 23 को फुर्स्ट कोईशन है हमारा 23 को मुल्टिलाई करेंगे हम 12 के साथ देखो स्मैत्थ जो है हमारा बिल्कुल सेम है जैसे हमने 11 के साथ मैथिए बट इसमें परक्या है कि यहां पर है 12, it means 2 digits है, वहां पर 11 था 1 बन था, तो यहां पर हम क्या करेंगे, apply a 0 on the left side of the multiplicand, double each digits and add it to the successive right hand side of that term and write the unigits of the addition in this answer, okay? सबसे पहले सेम हमारा method है, इसमें हम क्या करेंगे, 0 पहले हम लोग left side पे लगाते हैं, मैंने यहां पर 0 लगा दिया, मैं आपको एक कोशन method के साथ साथ करके बताऊंगी, उसके बात में आपको सारी कोशन direct one line multiplication में करके दूंगी, because एक कोशन करके आपको concept clear हो जाएगा, इसमे मैंने कोशन लिए हैं, उसमें first question हमारे पास है, two digits को हमने multiplication 12 के साथ किया है, उसके बाद three digits, four digits, five digits, six digits, so उन ऐसाब कितने भी digits हो, उनको 12 के साथ easily multiplication कर सकते हो, देखो यहां पर zero मैंने पहले left hand side पे लगा दी, यहां पर सबसे पहले हम लोग बनाएंगे, zero or two के साथ, देखो zero or two के साथ कैसे हमारा बनेगा, सबसे पहले हमने क्या करना है, two से multiplication करनी है, यह वला जो two number है हमारा, इसको हम सबसे पहले zero से multiply करेंगे, next number को हम add करेंगे, इसको हम first bracket में लिखते हैं, उसके बाद क्या करेंगे, फिर हमारे पास next कौन सा आएगा, फिर उसी two को हमने next two के add करेंगे, देखो हमारे पास क्या बन गया, two into zero, zero, zero plus two, two आ गया, यहां पर आ गया, four plus three is seven, यहां गया seven, two or three is six, so answer is 276, 23 को जब हमने 12 से multiply किया तो हमारा answer क्या बन जाएगा, 276, it's very easy way, अब यहां पर तुम्हाने method को apply कर दिया, अगर हम डारेक्ट अगला कोशन करने लगे तो वो भी बहुत easy है, उसमें भी अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम left side पे zero लगाएंगे, अब देखो मैं oral करके दिखाने लगी हूँ, सबसे बहले मैंने क्या करना है, two को zero के साथ multiply करना है, plus six करना है, तो उसके accordingly देखो मेरे पास क्या आएगा, पहले मेरे पास आजाए वो क्या आजाएगा, six, six plus four क्या होता है, ten, again four को two से multiply करते हैं, तो क्या आएगा, eight आजाएगा, तो देखो इसमें नंबर क्या आएगा मेरे पास, seven, six, zero, eight, so answer हमारे पास यहां पर बन गया, seven, six, zero, eight, यह हमारा बिल्कुल simple way है, question को करने का, conventional method को use करने की कोई जरूरत ही न लगता है, इसको solve करने के लिए, देखो, आपको मारे पास है, next question है, four, two, zero, one, multiplication, five, इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, सबसे बहले, यहां पर क्या लगाएंगे, zero, लगाएंगे, इसको भी हम और बेके साथ करते हैं, सबसे पहले, two को zero से multiply किया, zero, zero, plus four is four आगया, मेरे पास उसके बाद four को two से multiply किया, eight plus two क्या आएगा, next term मेरे पास कौन सी आजाएगी, next term हमारे पास आजाएगी, ten आजाएगी, clear, next term हमारे पास ten आगी, फिर two को two के साथ हमने multiply कर दिया, plus zero है, तो यहां पर हमारे पास क्या बन जाएगा, four बन जाएगा, उसके बाद है, two को zero के सब मल्टिप्लाय करते हैं तो वो क्या जाएगा 2 आ जाएगा सो उसी वेश से अब हम एडिशन करेंगे 4 प्लस 1 यह हो गया कैरी हो गया बाके मारे पास आंसर है 50412 तो हमारे पास यह बाला जो आंसर बन गया यह बन गया 50412 आप इसको कैल्कुलेटर की हल्प के साथ भी चेक अब यह कंसेप्ट है देखो अभी हमने सिंगल लाइन में इसको कैल्कुलेशन कर दी है अब नेक्स हमारे पास है नेक्स और कोशन भी हम लेके आए हैं 8 3 1 2 को मल्टिप्लाय करते हैं 12 के साथ यह भी तेखो यहां पर हमारे पास कितने डिजिट है 1 2 3 4 5 4th कोशन में हमारे अब भी तो प्रस फाइड़ करेंगे यहां पर हम क्या कर देंगे जी रो को भाइब करेंगे तो क्या आएगा 2 0 के साथ मॉल्टिप्लाय होगा जब 2 जीरो प्लस एट प्लस एट है एक आगया हमारे पास फिर एट को टू से मौल्टिप्लै किए 16 प्लस 3 कितना हमारे पास 19 फिर 2 को 3 के साथ किया, 6, 6 plus 1 के बन गया, 7, फिर उसके बाद है, 2 को 1 के साथ किया, 2 plus 1, 2 को 1 के साथ मल्टिप्लाइ किया, 2, 2 plus 2 के बन गया, 4 बन गया, फिर अभी हमने 2 को 6 के साथ मल्टिप्लाइ किया, वो हम 12 बना देंगे, फिर 2 को 2 के साथ मल्टिप्लाइ करते है, 4 plus 6 कित 9 तो आंसर आगया 9, 9, 7 और इसको भी हम करी करेंगे अगेन इसको हम करी करेंगे तो हमारे पास चुह है आंसर है वो क्या बन जाएगा 9, 9, 7, 5, 1, 2 देखो अब हम नेक्स कोशन करने जा रही हैं फिर्फ्ट कोशन है 4, 9, 7, 82 को हम मर्टिप्लाई करेंगे 12 के साथ इसमें भी हम लोगने सबसे पहले स्टार्टिंग में क्या लगाना है, 0 लगाना है, 2 को 0 से मल्टिप्लाई करते है, 0 प्लस 4, 4 आ जाएगा हमारे पास उसके बात है, 2 को हमने किसके साथ मल्टिप्लाई करना है, 2 को हमने 4 के साथ करना है, 4, 2 का 8 प्लस 9 ये बन गया 17 फिर 2 को हम लोग करेंगे 9 के साथ 18 plus 7 वो बन घया मेरे पास 25 फिर हम करेंगे 2 को 8 के साथ 16 16 plus 2 18 उसके बाद हमारा एक बीच में लाए襟 सेवन के साथ वो किया तो कितना आगया 14 14 plus 8 कितना होता है 22 रागया हमारे पास और next हमने जो number ले लिया था वो कौन सा था 8 x 2 16 plus 2 कितमा आगया 18 and 2 x 2 क्या आगया 4 अब देखो इसमें भी मेरा अब भी हमने 5th question देखो किया है starting में 0 लगा दिया है 49782 multiplication 12 किया है इसमें भी हमने same method के साथ यहां पर हमने solve करके लिख दिया है 4172522184 कैसे किया 2 को 0 से multiply किया है plus 4 4 आगया 2 को 4 के साथ किया 8 plus 9 17 आगया 2 को 9 के साथ किया 18 18 plus 2 हमारे पास किया 7 25 फिर हमने 2 को 7 के साथ किया 14 plus 8 22 2 को 8 के साथ किया 16 plus 2 18 22 का 4 तो उसके accordingly देखो हमारे पास result कै बन रहा है 5 9 7 3 8 4 यह मेरे पास आगया 3 यह इसका आगया 7 और यहां पर हम लोग result लिखेंगे अभी result हमारे पास याएगा 5 9 7 3 5 9 7 3 8 4 यह हमारे पास 9 बनेगा उसके बाद है next question बन जाएगा clear है उसके पाद हम लोग करने लगी है 6 है 6 देखो हमारे पास है 1 0 0 3 1 2 को हम 12 से multiply करेंगे जब इसको करेंगे यहां पर भी same method है यहां पर हम क्या लगा देंगे 0 लगा देंगे यहां पर भी सेम है, जब हमने यहां पर 0 लगा दिया, तो 2 को जब 0 से multiply किया, तो हो क्या आ गया? 0, 0 प्लस 1, 1 आ गया, 2 इंटु 1, 2, 2 प्लस 0 हमारे पास फिर बन गया, 2 बन गया, 2 इंटु 0 प्लस 0 हो क्या बन गया? 0 बन गया, फिर 2 इंटु 0, तो 0 प्लस 3, 3 आ गया हमारे पास, 2 इंटु 3, 6, 6 प्लस 1 क्या आ गया, 7 आ गया, 2 इंटु 1, 2, 2 प्लस 2, 4 आ गया, next last में क्या आ गया, 2 इंटु 2, 4 आ गया, तो यहां पर जो हमारे पास answer है, वो exact आ गया, 1, 2, 0, 3, 7, 4, 4, यहां पर तो कुछ भी addition करने के जरूरत ही नहीं है, हमें पड़ी, direct answer आ गया, 1, 2, 0, 3, 7, 4, 4, clear, उसके बाद है, next हमारे पास है, एक last question में लिखिया है, 3, 8, 1, 2, 5, 0 को 12 से multiply करते हैं, इसमें भी same process है, 0 हमने लगा दिया, 2 को 0 से पहले multiply करते हैं, plus 3 करेंगे, तो क्या आएगा, 3, again, 2 को 3 के साथ किया, 6, 6 plus 8 हमारे पास बनता ह 14, next उसके बाद है, 2 को 8 के साथ करते हैं, 16 plus 1 क्या बनता है, 17, again, 2 को 1 के साथ करते हैं, 2 plus 2 क्या बनता है, 4, again, 2 को हमने 5 के साथ किया, 2 को 2 के साथ किया, वो भी हमारे पास आ गया, 4 plus 5 क्या आ गया, 9, again, 9 आने के बाद हम लोग करते हैं, 2 को 2 के साथ किया, 4 plus 5, 9 आ गया, 2 को 5 के साथ किया 10 वो भी आ गया 10 प्लस 0 इस 10 आ गया और 0 को हमने 2 के साथ मल्टिप्लाइ किया वो क्या आ गया मेरे पास 0 तो देखो इसी वे से अब हम लोग जब इसके अडिशन करेंगे क्या एगा 4 5 7 आ गया एगा 5 0 0 यहां पर हमारे पास आंसल लिखेंगे 4 5 7 49 प्लस 1 50 आ ज क्लियर तो यह मेरे पास आंसर आ गया 4 5 7 5 0 0 तो इसके लिए देखो मैंने अभी आप लोगों को पूरा मैठड बता दिया है कैसे हमने इसको सौल करना है क्लियर तो आज की वीडियो में मैंने आपको 12 के साथ मल्टिप्लिकेशन बता दी है अब नेक्स वीडियो में मैं मैं सब्सक्राइब को 13 से लेके 19 तक भी बताऊंगी वह सेम मैकड़ है जैसे अभी यहां पर हमने 12 के साथ किया है वहां पर 13 के साथ करेंगे तो 3 के डिजिट को पहले 0 से मल्टिप्लाय करके अधिशन करते जाएंगे तो अब आपने इस वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम शेय करो ट्विटर पे फेस्बूक इंस्टाग्राम वर्टसब पे इसको शेयर करते जाओ और जो पच्छों को आगे कॉंपिटेटिव एक्जाम देने हैं उनके लिए बहुत बैनिफिस्चिल है वह स्टूटन आप जितना शेयर करोगे वह स्टूटन को इस चीज के लिए काफ कि लिए कर दो पाद देनिए रए बहुत कर को वह स्टून को क BARI आप Dame अवाब तो